जब लोग नई गाड़ी खरीदते हैं तो कुछ दिन तो उसका बड़ा ध्यान रखते हैं थोड़े वक्त बाद आप ये समझ ही नहीं पाते कि बाइक का सही ध्यान रखने के लिए उन्हें क्या करना चाहिए हम आपकी इस समस्या को समझते हैं और इसलिए आज हम आपको देखभाल में आपकी मदद करेगी और हम इस तरह के टिप्स आपको लगातार देते रहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल एंजे हिंदी को सब्सक्राइब करके बेल का एकॉन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो मिसना करें बात करें बाइक का ध्या रखें कि आप स्पार्क प्लग वॉल्व और कार्ब्यूरेटर की सफाई भी जरूर करवाएं साथ ही स्पार्क प्लग को भी वक्त पर बदलते रहें बाइक की अच्छे परफॉर्मेंस के लिए इंजिन ओयल को भी वक्त पर बदलने की जरूरत होती है कोशिश कर ये कि बहुत ही जरूरी होता है और इसका एड़िस्ट्मेंट गलत होने पर बाइक ठीक से काम नहीं करती तो कोशिश करिए कि इसे जादा टाइट ना रखें ताकि बाइक अस्तानी से चल सके साथ ही सही क्लच एड़िस्ट्मेंट से गाड़ी का एवरेज भी ठीक रहता है इसके सा बाइक का एयर फिल्टर भी साफ होना चाहिए ये बहुत जरूरी है तो कोशिश करिए कि उसे बदलते रहिए और साफ रखें बाइक का ध्यान रखने के लिए ये भी जरूरी है कि आप अपनी बाइक के टायर में हवा का प्रेशर सही रखें और बिना ग्रिल वाले टायर स साथ ही इसकी वील बैलेंसिंग वक्त पर करवाते रहिए बाइक से अच्छे परफॉर्मेंस के लिए ये भी जरूरी है कि आप बाइक के चेन को साफ रखें और इसे ना ही टाइट रखें ना जादा धीला सर्विसिंग के वक्त आप इसके लिए मेकैनिक से स्पेशल डिमांड कर सकते हैं और आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर कभी बाइक की चेन पर मिटी लग जाए तो उसे पानी से धोने की बजाए ब्रस से साफ करिए और इन सब बातों के साथ ये भी ध्यान रखें कि आपकी बाइक की बैटरी में कोई लीकेज ना हो और अगर आपको कोई भी लीकेज दिखे तो कोशिश करिए कि बैटरी को तुरंधी बदल दीज़े अगर आप इन टिप्स को हमेशा ध्यान रखेंगे तो आप बाइक का ध्यान अच्छी तरह से रख पाएंगे और बाइक झाल झाल